हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो आज हम Cutwork और Pearls के साथ बहुत ही खूबसूरत neck design बनाएंगे। तो आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम अपना नेक कट करेंगे। नेक कट करने के लिए मैंने ये बुकरम ली है जिसे मैंने ऐसे डबल फोल्ड करके रख लिया है। मैं यहाँ पे चिपकने वाली बुकरम का यूज़ कर रही हूँ, आप किसी भी बुकरम का यूज़ कर सकते हैं। अब हम इस पर अपने नेक की मार्किंग करेंगे। तो सबसे पहले हम ऊपर वाली साइड से ना नेक की चौड़ाई को मार्क करेंगे। तो चौड़ाई मैं यहाँ पे नेक की साढ़े चार इंच मार्क कर रही हूँ, यानी कि टोटल चौड़ाई नेक की नौ इंच आ जाएगी। तो साढ़े चार इंच को हम ऐसे सीधा सीधा मार्क कर लेंगे। अब हमने नेक की गहराई को मार्क करना है। तो गहराई ऐसे मैं सीधे में ले रही हूँ लगभग साढ़े चार इंच ही। तो साढ़े चार इंच को ऊपर से हम गहराई भी ऐसे ही मार्क कर लेंगे। तो अब हम इसी डायमेंशन के अंदर अपना नेक ड्रॉ करेंगे, लेकिन नेक के नीचे हमें एक कट भी देना है जिसमें हमें Cutwork ड्रॉ करना है। तो वो मैं ऊपर से ही मार्क करूँगी, उसकी लेंथ ऊपर से मैं लगभग पंद्रह इंच पे मार्क कर रही हूँ। आपने जितना भी लंबा कट देना है उतना आप यहाँ पे मार्क कर सकते हैं। जहाँ तक हमें कट देना है ना उसको हम ऐसे नीचे से सीधा सीधा मार्क कर लेंगे। अब हमें कट की चौड़ाई को मार्क करना है। तो चौड़ाई मैं यहाँ पे एक इंच से एक पॉइंट कम, यानी कि पौने इंच के करीब मैं इसकी चौड़ाई ले रही हूँ। टोटल हमारे पास डेढ़ इंच के करीब आ जाएगी इसकी चौड़ाई। तो इस तरीके से एक इंच से एक पॉइंट कम ऐसे हम सीधा सीधा मार्क कर लेंगे। तो अब हमने इस कट में ना Cutwork ड्रॉ करना है। तो उसके लिए ना मैंने ये एक बुकरम का छोटा सा पीस कट किया है, लगभग डेढ़ इंच चौड़ा। तो इसको ना हम इस तरीके से ऐसे डबल फोल्ड कर लेंगे और यहाँ पे ना अपने Cutwork का पैटर्न ड्रॉ कर लेंगे। तो जितना भी चौड़ा आप Cutwork रखना चाहते हो उसके अकॉर्डिंग आपने ये बुकरम का पीस लेना है और इस पर ऐसे Cutwork ड्रॉ कर लेना है। तो ऐसे हम यहाँ पे राउंड Cutwork ड्रॉ कर लेंगे। अब हम इसे अपनी मार्किंग के साथ साथ कट कर लेते हैं। तो हमारा ये Cutwork कुछ ऐसे आ जाएगा। अब हम इस पैटर्न को ना अपनी मार्किंग के ऊपर इस तरीके से रखेंगे और इसके आसपास ना बिल्कुल इसके साथ साथ मार्क कर लेंगे। तो हमें अपने Cutwork वाले पैटर्न को ना बिल्कुल अपनी मार्किंग के ऊपर रखना है और इसके आसपास ऐसे ड्रॉ कर लेना है। ऐसे ही बिल्कुल साथ साथ रखते हुए ना पैटर्न को हम सारा Cutwork ड्रॉ कर लेंगे नीचे तक। तो नीचे वाला जो Cutwork है ना वो हमारा सिर्फ इतना ही आ रहा है, तो हमने इतना ही ड्रॉ कर लेना है Cutwork. तो अब हमें ऊपर की तरफ राउंड नेक ड्रॉ करना है। तो यहाँ पे हमें अपना राउंड नेक ड्रॉ करना है। आप पहले धीरे धीरे मार्क करके देख लीजिए, जो भी मार्किंग आपकी बिल्कुल परफेक्ट आ जाए आप उसे इस तरीके से डार्क कर लीजिए। तो ऐसे मेरा ये नेक ड्रॉ हो चुका है। अब हमने ऐसे ही बाहर से एक्स्ट्रा बुकरम को भी ड्रॉ कर लेना है, लगभग पौना पौना इंच। तो अब हम इस नेक को अपनी मार्किंग के साथ साथ कट कर लेंगे। तो ऐसे हमने अपने नेक को बाहर से तो कट कर लिया, अब हम इसे अंदर से भी कट कर लेंगे। तो अंदर से कटिंग ना हम इसकी ऐसे नीचे Cutwork से शुरू करेंगे इस तरीके से। पहले अपने Cutwork को अपनी मार्किंग के साथ साथ कट करेंगे, उसके बाद नेक को।
तो हमारा ये नेक कट हो जाने के बाद कुछ ऐसे आ जाएगा। अब हम इसे एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लेते हैं। तो ऐसे मैंने नेक को एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लिया है और इसको साइड से फोल्ड करते हुए ना सिलाई भी लगा दी है। और अब हम ना इसे अपनी कुर्ती पे रख के पलटेंगे। तो ये मेरी कुर्ती है, कुर्ती को हमने ऐसे सीधा करके रखना है और नेक को इसके ऊपर ना हम ऐसे उल्टा करके रखेंगे, बिल्कुल सेंटर में रखेंगे। और सबसे पहले सेंटर में एक रफ स्टिच, उसके बाद बिल्कुल बुकरम के किनारे किनारे सिलाई। तो अब हमने ऐसे ही Cutwork के बिल्कुल किनारे किनारे पे सिलाई लगानी है। तो ये सिलाई आप थोड़ा ध्यान से धीरे धीरे लगाएं। तो ऐसे नीचे तक तो हमारी ये सिलाई लग चुकी है। अब हमने अपनी सिलाई को इधर वाले Cutwork के किनारे किनारे भी घुमा लेना है। तो ऐसे हमने बिल्कुल बुकरम के किनारे किनारे पे सिलाई लगा ली है। अब हम ये बीच वाले फैब्रिक को ना कट कर देंगे। तो अपनी सिलाई के साथ लगभग एक एक पैर का मार्जिन लेते हुए बीच वाले सारे फैब्रिक को हम यहाँ से ट्रिम कर देंगे। अब हमने ना नीचे Cutwork वाली सेंटर वाली रफ स्टिच को कट करना है। ये ध्यान में रखें आपकी Cutwork की आसपास की सिलाइयाँ ना कटें। तो ऐसे रफ स्टिच को हमने कट कर लिया है। अब हम ये Cutwork के आसपास वाले एक्स्ट्रा मार्जिन को भी कट कर देंगे। सिर्फ एक एक पैर का ही मार्जिन लेंगे, बाकी सारे फैब्रिक को बीच में से ऐसे कट कर लेंगे। तो ऐसे हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर दिया है। अब हमें ना Cutwork के कोने कोने पे एक कट लगाना है। ये कट आप ध्यान से लगाएं, आपकी कोई भी सिलाई नहीं कटनी चाहिए। ये कट आपकी सिलाई तक लगे, लेकिन ये ध्यान में रखें कि आपकी सिलाई ना कटे। तो अब हम ऊपर नेक में भी छोटे छोटे कट्स लगा लेंगे। तो नेक में भी हमारे ये कट्स लग चुके हैं। अब हम नेक को अंदर की तरफ पलट लेते हैं। इस तरीके से हम Cutwork को बाहर की तरफ निकाल लेंगे। ऐसे एक एक करके हम सारे Cutwork को बाहर की तरफ निकाल लेंगे। तो बिल्कुल ऐसे ही हमें अपने सारे Cutwork पलट लेने हैं। तो ये देखिए हमने सारे Cutwork को ऐसे पलट लिया है। अब हमें इस वाले कट को बंद करना है। तो अब हम इस कट को बंद करने के लिए ना इस डिज़ाइनर फैब्रिक का यूज़ करेंगे। ये डिज़ाइनर फैब्रिक ना इसी के घेरे से निकला है कुर्ती के। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ। ये इसका घेरा है, मैंने इसमें से ये वाले पैटर्न का यूज़ करना है। तो ये वाला फैब्रिक ना हमारा पतला है, इसीलिए फिनिशिंग अच्छी नहीं आएगी, इसलिए मैं सेम कुर्ती वाले फैब्रिक के ऊपर रख के ना इसको पलट लूँगी। बिल्कुल बराबर लेंगे हम कुर्ती वाला फैब्रिक और कुर्ती वाले फैब्रिक को हम ऐसे सीधा करके रखेंगे और इस वाले फैब्रिक को उल्टा करके। अब हमने ना इसके तीनों साइड पे सिलाई लगा लेनी है।
एक तरफ से हम इसे बंद कर देंगे। तो ऐसे हमने इस फैब्रिक के तीनों साइड पे सिलाई लगा ली है। अब हम इसे पलट लेते हैं। तो बंद वाली साइड से ना हम इसे इस तरीके से अंदर की तरफ करेंगे और यहाँ से ना किसी भी सिलाई या पिन की मदद से इसको पलट लेंगे। तो ऐसे इस पट्टी को पलटते हुए ना हम इसे प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लेंगे। तो ये पट्टी हमारी ऐसे रेडी हो गई है और ये बंद वाली साइड ना हमने ऊपर की तरफ रखनी है। तो अब हम इस पट्टी को ऐसे नीचे की तरफ रखेंगे और नेक को ना इसके ऊपर ऐसे सेट करके रखेंगे और यहाँ पे ना किनारे की सिलाई के साथ इस पट्टी को नेक के साथ स्टिच कर लेंगे। तो ऐसे हम इस पट्टी को ना नेक के लगभग आधा इंच नीचे रखेंगे इस तरीके से, ऊपर वाले cutwork से आधा इंच नीचे। और यहाँ पे ना हम cutwork के किनारे किनारे सिलाई नहीं लगाएंगे, हम यहाँ पे एक सीधी सिलाई लगा देंगे इस तरीके से। अगर हम cutwork के किनारे किनारे सिलाई लगाते तो अच्छी फिनिशिंग नहीं आती, इसीलिए मैंने इस तरीके से सिलाई लगाई है यहाँ पे। तो cutwork को ना हम Pearls के साथ स्टिच कर देंगे। तो ऐसे हमने नेक के किनारे किनारे पे सिलाई लगा ली है और यहाँ पे cutwork के किनारे पे एक सीधी सिलाई लगा दी है। तो अब हम इन cutwork के बीच में ना ये वाइट कलर के पर्ल स्टिच कर देंगे, दोनों cutwork को आपस में स्टिच करते हुए। तो अभी मैं आपको अपने सारे पर्ल स्टिच करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए सारे पर्ल हमारे ऐसे स्टिच हो गए हैं और देखिए कितना खूबसूरत हमारा ये neck design बनके तैयार हुआ है। तो आप भी ये वाला neck design अपनी कुर्ती पे ज़रूर ट्राई करें। तो अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन और मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको Like और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और वीडियो के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.